ये देखकर मुंह में पानी आ गया ना, क्यों ना आए भाई, है ही इतनी टेस्टी डिश राजस्थान की। तो चलिए आज बनाते हैं दाल बाटी, और बाटी हम बनाएंगे बिना कुकर या बिना ओवन के। तो जल्दी से पहले आट-, आटा गूंद लेंगे बाटी का। सबसे पहले 2 cup गेहूं का आटा लेना है, उसमें सूजी, घी डालेंगे, नमक, बेकिंग पाउडर, ये सब चीज़ें डाल के पानी से आटा गूंद लेंगे। ध्यान रहे कि मोन जो है वो डालें तो मुट्ठी बनाकर चेक करें, क्योंकि मुट्ठी बने इतना मोन होना चाहिए इसमें, नहीं तो बाटी अच्छी नहीं बनेगी। अब सख्त आटा तैयार करना है, इसे 15 से 20 मिनट के लिए ढककर रख दें। अब 15-20 मिनट जब तक ये रखते हैं तब तक हम दाल तैयार कर लेते हैं। 4 दालों को मिक्स मैंने यहाँ पर किया है, उसमें पानी, नमक और हल्दी डाल के इसे सीटी लगा देंगे। मैंने यहाँ पर तुवर दाल, मूंग की दाल, आप हरी दाल भी ले सकते हो मूंग की, और उड़द की दाल और तुवर दाल, ये सारी चीज़ें लिए। अब छौंक तैयार करेंगे। जब तक ये दाल बॉईल हो तब तक घी या तेल में प्याज डालें। प्याज को ज़्यादा देर भूनना नहीं है। इसमें अदरक लहसुन मिर्ची की पेस्ट डाल के वापस से 1-2 मिनट तक भूनना है फुल फ्लेम पर ही। अब कटे हुए टमाटर डालेंगे। टमाटर डालने के बाद बेसिक मसाले डाल देंगे, जैसे कि नमक, मिर्ची, हल्दी, धनिया पाउडर और थोड़ा सा गरम मसाला। गरम मसाला ज़्यादा नहीं डालना है यहाँ पे। अब इसे भी मिक्स करने के बाद मैशर से मैश कर दें, ताकि जब आप दाल खाओ तो टमाटर और प्याज के बीच में टुकड़े ना आए। मैं तो भाई इस तरह से मैश कर देती हूँ। अब दाल भी देखिए हमारी बॉईल हो चुकी है, तो बॉईल की हुई दाल इसमें डाल देंगे। अब जब तक दाल पकती है तब तक हम बाटी भी तैयार कर लेते हैं। इसे 15 से 20 मिनट ढककर धीमी आंच पर पकाएं या फिर 10 मिनट में भी ये हो जाएगी। अब जो बाटी का आटा हमने गूंदा था उसमें छोटे-छोटे पेड़े लेकर इस तरह से क्रॉस मार्क लगा दें, ताकि बाटी जो है वो अच्छे से पकेगी। अब देखिए हम बनाने वाले हैं बाटी आज अप्पम पैन में। थोड़ा-थोड़ा घी डाल देंगे और बाटी इसमें ढककर रख देंगे। धीमी आंच पर ही पकानी है, फुल फ्लेम पर नहीं। देखिए ये दूसरी साइड से पक चुकी है, तो अभी हम जो साइड नहीं पकी है उस साइड पलट देंगे। वापस से थोड़ा घी डाल दें। अब गर्मा गर्म बाटी को घी में डुबो दें और इसे निकाल दें। ज़्यादा देर के लिए नहीं रखना है, बस थोड़ी सेकंड्स के लिए। बाटी भी तैयार हो चुकी है। तो बाटी में से अब चूरमा तो बनाते हैं। चूरमे के बिना तो भाई दाल बाटी अधूरी है। तो जो बाटी हमने बनाई थी उसमें मिक्सर जार में ये बाटी डाल देंगे और शक्कर डाल देंगे। मैं शक्कर इसमें इसलिए डाल देती हूँ क्योंकि ये एकदम बारीक नहीं पिसती और जो टुकड़े टुकड़े शक्कर के आते हैं वो बहुत ही मज़ा आता है। तो ये देखिए शक्कर और बाटी जो है वो मिक्स हो चुकी है। इसमें इलायची पाउडर भी डाला है।
अब ड्राई फ्रूट का पाउडर भी डाल देंगे या फिर कटे हुए ड्राई फ्रूट भी डाल सकते हो। मेरे पास ये पाउडर पड़ा था तो मैंने वही डाल दिया। अब पाँच से छः चम्मच जो है वो घी डालना है। चूरमे में घी ज़्यादा होता है, घी के बिना ये चूरमा नहीं अच्छा लगेगा, तो अच्छी क्वांटिटी में घी डाल दें और इसे मिक्स कर दें। आप देख ही सकते हो कि मैंने छः से सात चम्मच घी जो है इसमें डाल दिया है। तो हमारा चूरमा भी तैयार है। तो चलिए इसे प्लेटिंग करते हैं। सबसे पहले बाटी को हाथ से इसे क्रश कर देना है, एक प्लेट में ले लें, उसके ऊपर ढेर सारी दाल डालें, प्याज डालें, प्याज के बिना भी ये मज़ा नहीं आएगा, और लहसुन की चटनी, लहसुन की चटनी और धनिया पत्ता डाल के साथ में एक एक चम्मच चूरमा खाते जाइए और मज़ा लीजिए अपने दाल बाटी।